हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अगर आप सहत मन्द जिंदगी जीने के अपने लक्षे को पाना चाहते हैं तो शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी की ओर भी ध्यान देना जरूरी है क्या है ये माइक्रोनिट्रियंट्स और इनकी कमी दूर करने के लिए सप्लिमेंट्स का सेवन कितना सही है चलिए जानते हैं इस वीडियो में पोशक तत्वों की दुनिया बहुत विस्त्रित है प्रोटीन, वसा और काबोहाइड्रेट जैसे पोशक तत्वों की जहां शरीर को ज्यादा मात्रा में जरूरत होती है वहीं विटामिन B12, विटामिन D, कैल्शियम, आइरन जैसे माइक्रोनिट्रियंट्स भी है जिनकी जरूरत वैसे तो हमारे शरीर को कम मात्रा में होती है पर इनकी कमी कई बड़ी स्वास्थे समस्याओं के लिए जिम्मेदार होती है अगर शरीर को आहार के माध्यम से ये पोशक तत्वा नहीं मिल पा रहे हैं तो इनकी आपूर्ती के लिए सप्लिमेंट्स लेना जरूरी हो जाता है क्योंकि शरीर को स्वस्थ रखने में इनकी बहुत महत्वपून भूमिका होती है आखिर क्यूं जरूरी है माइक्रोनिट्रियंट्स? शरीर के विभिन अंगों के सुचारू रूप से कारी करने और तेज मेटाबॉलिजम के लिए माइक्रोनिट्रियंट्स की भूमिका एहम होती है माइक्रोनिट्रियंट्स की कमी से होने वाली स्वास्थे समस्याओं की शिकार पुरुषों से ज्यादा महिलाए होती है इन में वजन से जुड़ी समस्याएं, अनिद्रा और डाइबिटीज जैसी परेशानिया शामिल है खास बात यह है कि इन में से अधिकतर स्वास्थे समस्याओं से बचा जा सकता है इसके लिए बस आपको पोशक तत्वों से भरपूर भूजन का सेवन करना होगा या फिर जरूरी हो तो इन पोशक तत्वों की आपूर्ती सप्लिमेंट्स के माध्यम से करें जानते हैं माइक्रो निट्रियंट्स की कमी से होने वाली समस्याएं कमजोर रोग प्रतिरोधक तंत्र, माइक्रोन्यूट्रियंट्स की कमी से इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है, जिससे शरीर बीमारियों से लड़ने में सक्षम नहीं रहता हड्डियों और जोडों की समस्या, कैल्शियम और विटामिन D की कमी से हड्डिया कमजोर हो जाती है और जोडों में दर्ध होता है उर्जा की कमी, आयरन और विटामिन B12 की कमी से शरीर में थकान और कमजोरी महसूस होती है पाचन तंत्र की समस्या, माइक्रो न्यूट्रियंट्स की कमी से पाचन तंत्र ठीक से काम नहीं करता, जिससे कब्ज, एसिडिटी और पेट में दर्द जैसी समस्याएं हो सकती है ठीक है सप्लिमेंट्स पर निर्भरता? जब खाध्य पदार्थों से विटामिन्स और मिनरल्स की पूर्थी नहीं होती है, तो सप्लिमेंट्स से इनकी कमी को दूर करने का प्रयास किया जाता है सप्लिमेंट्स दो तरह के होते हैं कुछ सप्लीमेंट्स फलो, सबजियों, जड़ी बूटियों और दूसरे खाद्य पदार्थों से तयार किये जाते हैं। वहीं सिंथेटिक सप्लीमेंट्स प्रयोक्षाला में तयार किये जाते हैं। बजार में विटामिन, मिनरल, अमीनो एसिड्स, हर्प्स, एंजाइम्स, प्रोबायोटिक्स और एंटी ओक्सिडेंस के सप्लीमेंट्स उपलब्ध हैं। इनमें से विटामिन्स और मिनरल्स के सप्लीमेंट्स बहुत महत्वपूर्ण हैं क्योंकि शरीर की विभिन गतिविधियों जैसे उर्जा, मेटाबॉलिजम, रोग, प्रतिरोधक तंत्र, हड्डियों और उतकों को स्वस्त रखने के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण हैं. नूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के फायदे और नुकसान नूट्रिशनल सप्लीमेंट्स फायदे मंध होते हैं, लेकिन वो संतुलित और पोशक तत्वों से भरे भोजन का विकल्प नहीं हैं. मल्टी विटामिन्स और मिनेरल्स के सप्लीमेंट्स विश्व में सबसे ज्यादा लिये जाने वाले सप्लीमेंट्स है पिछले कुछ वर्षों में इनका सेवन अत्यधिक बढ़ा है इसके पीछे एक सामान्य धारणा है कि मल्टी विटामिन्स स्वस्थ है रखते हैं और गंभीर बीमारियों की चपेट में आने से बचाते हैं हाल ही में International Journal of Applied and Basic Medical Research में प्रकाशित एक अध्यान के अनुसार तीस प्रतिशत लोग बिना डॉक्टर की सलाह के मल्टी विटामिन्स और मिनरल्स का सेवन करते हैं यह सही है कि स्वस्थ रहने के लिए शरीर को 13 विटामिन्स और 15 मिनरल्स की जरूरत होती है लेकिन डॉक्टर की सलाह के बिना इनका सेवन करना आपके जीवन के लिए खत्रा बढ़ा सकता है जो लोग विटामिन B12 और विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेते हैं उन्हें हर 6-8 महीने में अपना ब्लड टेस्ट करवाना चाहिए तो चलिए जानते हैं विटामिन्स और मिनरल्स के प्राकृतिक्स रोट विटामिन D सूरज की रोश्नी, मचली, अंडे की जर्दी विटामिन B12 मास, मचली, डेरी उत्पाद कैल्शियम, दूध, दही, पनीर, हरी पत्तेदार सबजिया मैं उमीद करूगा दोस्तों कि आपको हमारी यह विडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी यह विडियो पसंद आई है तो कृप्या लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करे बेल आइकन को दबाना न भूले ताकि आपको हमारे अगले वीडियो की सूचना मिलती रहे धन्यवाद